नमस्कार। अरविंद केजरीवाल एक बड़ी मुश्किल में फंसे हैं। ये पहला मौका है जब उनके ऊपर बेईमानी और भ्रष्टाचार के आरोप लगे हैं। केजरीवाल के ऊपर हजार तरह के आरोप लगते रहे हैं। पिछले 10-12 साल से जब से वे राजनीति में हैं तब से उनके ऊपर तमाम किस्म के आरोप लगे। उनको उनको अराजकतावादी कहा गया, उन्होंने खुद को भी एनार्किस्ट कहा था। तो वो अराजक हैं, उनका व्यवहार अराजक है, उनकी राजनीति अराजकता से भरी हुई है, ये उनके बारे में कहा जाता था। जब वो पंजाब चुनाव लड़ने गए तो ये भी कहा गया कि उन्होंने अलगाववादियों और चरमपंथियों की मदद ली है और उनके एजेंडे पर काम कर रहे हैं। उनके ऊपर सरकारी पैसा खर्च करके और अपना विज्ञापन, अपना प्रचार करने के भी आरोप लगे। उनके ऊपर यह भी आरोप लगा कि उन्होंने अन्ना हजारे और इंडिया अगेंस्ट corruption के जितने भी नेता थे, सामाजिक कार्यकर्ता थे, उन सबको धोखा दिया। उनके ऊपर यह भी आरोप लगे कि वो बहुत इनसिक्योर पॉलिटिशियन हैं और इसलिए उन्होंने अपने तमाम साथियों को, तमाम ऐसे नेता जिनका अखिल भारतीय पहचान थी, उन सबको निकाल दिया पार्टी से। उनके ऊपर अर्बन नक्सल होने का आरोप लगा। उनके ऊपर इस तरह के अनेक आरोप लगे, मुफ्त की रेवड़ी बांटने का आरोप लगा उनके ऊपर। लेकिन ये आरोप नहीं था कि वो बेईमान है, भ्रष्ट हैं या देशभक्त नहीं है। ये पहला मौका है जब अरविंद केजरीवाल के ऊपर बेईमानी का, भ्रष्टाचार का आरोप लगा है और केंद्रीय एजेंसियों ने उनको जांच के लिए बुलाया, उनकी पार्टी के नेताओं को और अब उनको भी। पहले उनके नंबर टू रहे, उनके दूसरे सबसे करीबी सहयोगी और उनकी पार्टी के दूसरे सबसे बड़े नेता मनीष सिसोदिया को सीबीआई ने जांच जांच के लिए बुलाया, पूछताछ के लिए बुलाया और दूसरी बार पूछताछ के बाद सिसोदिया को गिरफ्तार कर लिया। और उसके बाद जब वो सिसोदिया जेल में थे वहीं से ईडी ने भी उनको गिरफ्तार कर लिया। तो अब सीबीआई और ईडी दोनों की हिरासत है, दोनों के मुकदमे उनके ऊपर चल रहे हैं। और अब सीबीआई ने अरविंद केजरीवाल को पूछताछ के लिए बुलाया, उनको नौ साढ़े नौ घंटे उनसे पूछताछ हुई रविवार को, सोलह अप्रैल को। तो ये इस तरह का ये पहला मौका है किसी भी राज्य के मौजूदा मुख्यमंत्री के ऊपर इस तरह का भ्रष्टाचार का आरोप लगना, केंद्रीय एजेंसी का जांच के लिए बुलाना, ये एक बड़ी घटना है। और वो भी अरविंद केजरीवाल जैसे मुख्यमंत्री को बुलाना जांच के लिए, जिनका जिनका ये दावा है कि वो कट्टर ईमानदार नेता हैं और उनकी पार्टी कट्टर ईमानदार नेताओं की पार्टी है। तो इस लिहाज से ये एक बड़ा झटका है, बड़ा घटनाक्रम है और एक बहुत बड़ी चुनौती है, बहुत बड़ी आपदा है अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी के लिए। तभी सवाल है कि क्या अरविंद केजरीवाल इस आपदा को अवसर में बदल सकते हैं? क्या इस मुश्किल को वो एक मौके में ट्रांसफर कर सकते हैं, एक मौके में बदल सकते हैं?
उनकी राजनीतिक समझदारी, उनकी योग्यता और उनकी क्षमता के ऊपर कोई सवाल नहीं उठा सकता है। उन्होंने जिस तरह की राजनीति की है 2011 में पार्टी बनाने के बाद से, उससे उन्होंने अपने को प्रमाणित किया है, कई तरह से प्रमाणित किया है उन्होंने। किस तरह का एजेंडा तय करना है, किस पार्टी के, अपने आम आदमी पार्टी के नाम से लेकर के उसका चुनाव चिन्ह तय करने और उसके नेता तय करने से लेकर के प्रदेशों में किस तरह की राजनीति करनी है वहां तक क्या एजेंडा रखना है वो भी, ये सब उन्होंने इस होशियारी से तय किया कि रिकॉर्ड समय में उनकी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बन गई, दो राज्यों में सत्ता में आ गई। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के बाद वो इकलौती पार्टी है आम आदमी पार्टी जिसकी एक से ज्यादा राज्य में सरकार है। दूसरी कोई पार्टी नहीं है, कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है जिसका दो राज्यों में मुख्यमंत्री हो। तो ये ये उनकी योग्यता है, ये उनकी क्षमता है, ये उनकी राजनीतिक समझ है, इसके लिए वो कुछ भी करते हैं। अब आप सोचिए कि इंडिया अगेंस्ट corruption के समय जो आंदोलन हुआ 2009 से 11 के बीच में 12 तक, उस आंदोलन से कांग्रेस बहुत बदनाम हो गई थी और उसके बाद जो बचा खुचा काम था कांग्रेस को बदनाम करने का, वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी और उस, उसका IT cell और उसका प्रचार तंत्र वो काम कर रहा है। वो सब लोग मिलकर के कांग्रेस को बदनाम कर रहे हैं। कांग्रेस मुक्त भारत करने का अभियान प्रधानमंत्री चला रहे हैं और उसका फायदा अरविंद केजरीवाल उठा रहे हैं। जहां भी कांग्रेस कमजोर हो रही है, कांग्रेस बदनाम हो रही है, वहां कांग्रेस की जगह लेने अरविंद केजरीवाल पहुंच जाते हैं और उनको जगह मिल भी जाती है। दिल्ली में उन्होंने सरकार बना ली कांग्रेस को रिप्लेस करके, पंजाब में उन्होंने सरकार बना ली कांग्रेस को रिप्लेस करके, गुजरात में जाकर के कांग्रेस का वोट काट करके तेरह प्रतिशत वोट हासिल कर लिया और गोवा में भी सात प्रतिशत से ज्यादा वोट हासिल कर लिया कांग्रेस का वोट काट करके, और इन चार राज्यों के दम पर राष्ट्रीय पार्टी बन गई अरविंद केजरीवाल की पार्टी। तो उनकी होशियारी और उनकी समझदारी पर कोई सवाल नहीं है। तो इसके बावजूद क्या ये हो सकता है कि वो ये जो आपदा आई है, ये जो मुश्किल आई है, इसको मौके में बदल लेंगे? इसके दो पहलू हैं। सीबीआई ने उनको जांच के लिए बुलाया है, उनकी पार्टी के ऊपर शराब नीति बना करके और 100 करोड़ रुपए की रिश्वत लेने का आरोप लगा है। वो शराब नीति अब स्क्रैप हो गई है, उसको रद्द कर दिया गया, पुरानी शराब नीति ही चल रही है। लेकिन जो नई शराब नीति बनी थी उसको उस साउथ ग्रुप के हिसाब से, एक कार्टेल है जिसको साउथ ग्रुप बोलते हैं, उस कार्टेल के हिसाब से बनाया गया और बदले में 100 करोड़ की रिश्वत दी गई, ये आरोप है। और इस आरोप में मनीष सिसोदिया जेल में है, कई और लोग, अधिकारी और आम आदमी पार्टी से जुड़े लोग और कारोबारी जेल में हैं। उसी मामले में सीबीआई ने केजरीवाल को बुलाया है। अगर सीबीआई की जांच में केजरीवाल दोषी पाए जाते हैं या कुछ ऐसे सबूत सीबीआई को मिल जाते हैं जिससे केजरीवाल को जेल हो जाती है, तब तो एक तरह से आम आदमी पार्टी का जो अभी विस्तार का अभियान चल रहा है उस पर पूर्ण विराम लग जाएगा, क्योंकि बिना अरविंद केजरीवाल के आम आदमी पार्टी का कोई मतलब नहीं है।
अरविंद केजरीवाल ने इस तरह से लीडरशिप का और तमाम चीज़ों का ध्रुवीकरण किया है, इस तरह से पावर का कंसंट्रेशन उस पार्टी में हुआ है कि उनके अलावा किसी की कोई हैसियत नहीं है। जितने बड़े नेता थे जिनका अखिल भारतीय कद था, अखिल भारतीय पहचान थी, उन सबको अरविंद केजरीवाल पहले ही पार्टी से निकाल चुके हैं। चाहे प्रशांत भूषण रहे हों या कुमार विश्वास हों या आनंद कुमार रहे हों, इस तरह के तमाम लोग, योगेंद्र यादव हों, इन सबको वो पहले ही पार्टी से निकाल चुके हैं। उनको कोई अखिल भारतीय पहचान वाला नेता नहीं चाहिए था। वो सब कुछ अपने ऊपर फोकस रखना चाहते थे, इसलिए वो निकाल चुके हैं। अब उनके पास कोई नेता नहीं है। जिसको दूसरी पंक्ति बोलते हैं, तीसरी पंक्ति बोलते हैं, उनके पास उस पंक्ति का कोई नेता नहीं है। आम आदमी पार्टी में नेता का मतलब सिर्फ अरविंद केजरीवाल है और बाकी सारे लोग कार्यकर्ता हैं जिनका एकमात्र काम अरविंद केजरीवाल के बनाए एजेंडे और उनकी बनाई योजना पर अमल करना है। इसलिए अगर अरविंद केजरीवाल अरेस्ट होते हैं, अगर सीबीआई उनको गिरफ्तार करती है, जेल में डालती है, तो फिर आम आदमी पार्टी के ऊपर पूर्ण विराम लगेगा। चाहे जितनी सहानुभूति बनाने की कोशिश की जाए, चाहे जैसा हल्ला मचाया जाए, दो राज्यों के, के, के संसाधनों का इस्तेमाल करके चाहे जिस तरह से प्रचार किया जाए, आम आदमी पार्टी का विस्तार नहीं हो सकता है। और इसका कारण यह है कि केजरीवाल ने सब कुछ अपने ऊपर फोकस रखा है। उन्होंने मुफ्त की रेवड़ी बांटने की योजना बनाई, उसके लिए वो जाने गए, लेकिन उसमें भी जब तक वो जाकर के नहीं कहते हैं, वो भरोसा नहीं दिलाते हैं, तब तक लोग यकीन नहीं करते। उनकी अपनी शैली है वो कहने की। जितने तरह की राजनीतिक तिकड़में होती हैं, जितने तरह की राजनीतिक नौटंकियां होती हैं, उन सब की एक शैली है जो हर नेता अपनी अपनी शैली विकसित, शैली विकसित करता है। उसमें अरविंद केजरीवाल ने एक अपनी शैली विकसित की है, तो वो काम वही कर सकते हैं। उनकी पार्टी का नाम आम आदमी पार्टी है और चुनाव चिन्ह झाड़ू है। इस दोनों से ज्यादा पॉपुलर अरविंद केजरीवाल का चेहरा है। अरविंद केजरीवाल का नाम और अरविंद केजरीवाल का चेहरा उनकी पार्टी के नाम और उनके चुनाव चिन्ह से ज्यादा पॉपुलर है, तो उनका होना जरूरी है। और जितनी रणनीति बनती है, जो भी राजनीतिक रणनीति बनती है उस पार्टी की, वो केजरीवाल केजरीवाल बनाते हैं। उनके पास दूसरा कोई आदमी नहीं है जो उस तरह की रणनीति बना सके। इसीलिए अगर जो फंसते हैं वो, और जिस तरह से मनीष सिसोदिया जेल में है, उस तरह से अगर उनको भी जेल में डाला जाता है तो उनकी पार्टी का विस्तार एकदम से थम जाएगा, रुक जाएगा। और उसके बाद जब वो निकलेंगे तो निकल के फिर वो उस तरह से काम नहीं कर पाएंगे जिस तरह से काम वो अभी कर रहे हैं, क्योंकि उनका जो सबसे सबसे मूल आइडिया है, जो बुनियादी पहचान है उनकी पार्टी की, वो कट्टर ईमानदार होने की है। और अगर उसी पर दाग लग जाता है, अगर उनकी ईमानदारी पर सवाल उठ जाता है, सीबीआई को सबूत मिल जाते हैं, उनको जेल में डाल दिया जाता है, उनके खिलाफ मुकदमा चलता है, तो उसके बाद उस अथॉरिटी के साथ वो ईमानदारी का दावा नहीं कर सकते हैं जिस अथॉरिटी के साथ अभी करते हैं। तो ये एक बड़ा बड़ा एक पहलू तो ये है कि अगर उनके ऊपर ये आरोप साबित होता है या सीबीआई को सबूत मिलता है या वो जेल जाते हैं। दूसरा पहलू ये है कि अगर वो छूट जाते हैं, जैसा जैसा कि नौ घंटे साढ़े नौ घंटे की पूछताछ से निकलने के बाद रविवार को उन्होंने रात में प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कहा कि उनसे 50 से ज़्यादा सवाल पूछे गए और सब फर्जी है, उनके सीबीआई का पूरा केस फर्जी है और सीबीआई के पास कोई सबूत नहीं है।
उन्होंने ये दावा करके कहा कि एक मामूली सा भी सबूत नहीं है। तो अगर इस तरह का होता है कि अगर सीबीआई फिर उनको पूछताछ के लिए नहीं बुलाती है या सीबीआई उनको नहीं गिरफ्तार करती है, तब अरविंद केजरीवाल और उनकी पार्टी की तरफ से पूरे देश में एक इसे एक बड़ी जीत के तौर पर प्रचारित किया जाएगा। यह प्रचार होगा कि पूरा केस फर्जी था और जानबूझ करके राजनीतिक कारणों से अरविंद केजरीवाल को फंसाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया था, जो बार बार वो कह रहे हैं। उन्होंने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने सीबीआई को आदेश दिया है कि केजरीवाल को गिरफ्तार करो। वो एक मैसेजिंग बनवा रहे हैं, वो ये साबित करना चाहते हैं कि सीबीआई भारत सरकार की एजेंसी नहीं है, भारतीय जनता पार्टी की एजेंसी है। और अगर ये आरोप सही हो जाता है, अगर उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती है, उनको ये कहने का मौका मिलता है कि सीबीआई क्यों नहीं मेरे ऊपर कार्रवाई कर रही है, कहां है सबूत इस बात के कि 100 करोड़ की रिश्वत ली है या मेरा नाम उसमें आता है, अगर ये कहने का उनको मौका मिलता है और सीबीआई कोई कार्रवाई नहीं कर पाती है, तो समूचा विपक्ष केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का जो आरोप लगा रहा है केंद्र सरकार के ऊपर, उस आरोपों का प्रतिनिधि चेहरा केजरीवाल बनेंगे। वो एक तरह से प्रतीक बन जाएंगे, केंद्रीय एजेंसियों के दुरुपयोग का के खिलाफ लड़ाई का प्रतीक हो जाएंगे और तब उनको इसका बहुत फायदा होगा। फिर वो अपनी कट्टर ईमानदारी की डंका का डंका पूरे देश में पीट सकते हैं। तो इस लिहाज से यह कह सकते हैं कि ये एक बड़ी लड़ाई है, परसेप्शन की, धारणा की लड़ाई है, जिसमें एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं और दूसरे तरफ दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं। ये ये याद रखना चाहिए है कि नरेंद्र मोदी का भी जो बुनियादी एजेंडा है वो ईमानदारी है, देशभक्ति है और मजबूत नेतृत्व है। ये उनकी पहचान है और भारतीय जनता पार्टी उनका चेहरा आगे करके जब भी राजनीति करती है तो ये तीन बातें कही जाती हैं कि वो ईमानदार हैं, न खाऊंगा न खाने दूंगा की सरकार चला रहे हैं। हालांकि उनके ऊपर भी एक दाग अभी अडानी समूह को लेकर के जो लगा है या लगाने की कोशिश की जा रही है वो एक अपनी जगह है, लेकिन अभी तक उनकी जो सबसे बड़ी पहचान है वो ईमानदार होने की है, देशभक्त होने की है, राष्ट्रवाद की है और तीसरा मजबूत नेतृत्व की है। तो ये तीनों बातें अभी तक अरविंद केजरीवाल के बारे में भी कही जाती हैं। वो खुद को कट्टर देशभक्त बोलते हैं, कट्टर ईमानदार बोलते हैं और वो हनुमान चालीसा भी पढ़ते हैं। तो चाहे धर्म की बात हो, राष्ट्रवाद की बात हो या ईमानदारी की बात हो, ये तीन एजेंडा अरविंद केजरीवाल का भी है। तो ये एक तरह से ऐसी लड़ाई है अभी जो शराब घोटाले के नाम पर अरविंद केजरीवाल को बुलाया, पूछताछ हुई और ये कहा गया कि आगे फिर बुलाया जाएगा। ये एक निर्णायक मोड़ है भारत की राजनीति का, अरविंद केजरीवाल की राजनीति का भी, बीजेपी की भी राजनीति की राजनीति का भी। अगर केजरीवाल इस मामले में बचते हैं, उनके ऊपर कार्रवाई नहीं होती है, तो ये तय मानना चाहिए है कि वो इस बात को लेकर के पूरे देश में जाएंगे और ऐसा अगर होता है तो ये एक तरह से इस बात की भी संभावना है कि ये पूरे समूचे विपक्ष की राजनीति को नुकसान भी पहुंचा सकता है। क्योंकि अगर अगर केजरीवाल इस मामले में बच जाते हैं, एक तरह से उनको क्लीन चिट मिल जाती है या वो ये प्रचार करते हैं कि उनको क्लीन चिट मिल गई, तब फिर वो नरेंद्र मोदी और भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले अपना और अपनी पार्टी को प्रोजेक्ट करेंगे। फिर उनका विपक्ष के, के, के का जो मोर्चा होगा उसमें शामिल होना मुश्किल हो जाएगा। वो चाहेंगे कि वो नेतृत्व करें, क्योंकि उन्होंने एक लड़ाई में बीजेपी को और केंद्र सरकार को पराजित किया है, केंद्रीय एजेंसी को पराजित किया है।
इसलिए ये बड़ी ट्रिकी सिचुएशन भी है। और ये भी सवाल उठता है कि क्या ये ये सब कुछ किसी एजेंडे के तहत जानबूझ करके किया गया है, किया जा रहा है ताकि अरविंद केजरीवाल को मौका मिल सके? तो ये बहुत साधारण या बहुत सामान्य सी चीज नहीं है। जो कुछ भी हो रहा है अभी, जिस तरह से सीबीआई ने उनको बुलाया, पूछताछ की और छोड़ दिया, ये सब कुछ सामान्य सा नहीं है। इसका बड़ा दूरगामी राजनीतिक असर हो सकता है जो आगे आने वाले दिनों में सामने आएगा। धन्यवाद। कृपया हमारे चैनल के साथ जुड़िए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए।